हम आपके लिए वैदिक संस्कृति एंशियंट इंडियन हिस्ट्री का टॉपिक लेकर आए हैं। सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट और कहीं ना कहीं आपके एग्जाम्स में अपेयर हो सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप सबसे पहले आप सब्सक्राइब कीजिए। जो भी हिमाचल प्रदेश के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनमें स्टैटिक जीके भी पूछी जाती है, तो इस चैनल पर आपको स्टैटिक जीके में ancient Indian history, English grammar और हिमाचल जीके, ठीक है, ये तीन से चार टॉपिक आपको डेली बेसिस पर मिलते हैं। तो प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और जैसे ही हमारे हंड्रेड सब्सक्राइबर हो जाएंगे उसके बाद हम आपके लिए एडवांस मैथमेटिक्स और बेसिक मैथमेटिक्स की क्लासेस भी लेकर आएंगे, ठीक है। क्वांटिटेटिव और रीजनिंग, है ना, जो कि आपके बैंकिंग के लिए भी यूज़फुल रहेगी और स्टेट competitive exams के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगी। ओके, तो अब हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? तो फ्रेंड्स, ऋग्वेद के अकॉर्डिंग सबसे पवित्र नदी है सरस्वती। ओके, गंगा के साथ कंफ्यूजन होगी, बट याद याद रखिएगा सरस्वती सबसे पवित्र नदी है। ओके, जो आपके ऋग्वेद है उसके अकॉर्डिंग। आगे मूव करते हैं। वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी, जो फंडामेंटल यूनिट थी वैदिक समाज की, वो थी आपकी कुल या कुटुंब, यानी जो आपका परिवार है। ओके, आगे मूव करते हैं हम थर्ड क्वेश्चन। ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में 250 सूक्तों की रचना की गई थी। तो फ्रेंड्स, ऋग्वैदिक काल का सबसे जो प्रधान देवता था और जिसके विषय में 250 सूक्तों की रचना हुई है वो थे इंद्र देवता। ओके, आगे मूव करते हैं। किस वेद में सभा को नरिष्ठ अर्थात सामूहिक वाद वाद विवाद या अनुल्लंघनीय कहा गया है? तो सभा को नरिष्ठ कहा गया है, ठीक, अथर्ववेद में। ओके, तो राइट आंसर हो जाएगा अथर्ववेद। आगे मूव करते हैं। किस रचना में नारी को सुरा और पांसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? तो फ्रेंड्स, जो नारी या स्त्री है उसको मैत्रायणी संहिता में सुरा, पांसा और नारी को तीन बुराइयां माना गया है। ओके, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका फर्स्ट, ओके, मैत्रायणी संहिता। आगे मूव करते हैं। उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? तो फ्रेंड्स, उत्तर वैदिक काल में जो प्रजापति थे उनको सर्वोच्च स्थान प्राप्त था। ओके, आगे मूव करते हैं। सूचियां हैं, ठीक है। आजकल जो ऐसे ही क्वेश्चंस का ट्रेंड है और आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे अपने एग्जाम में। यहाँ दो लिस्टें दी गई हैं, एक में यज्ञों के बारे में बताया गया है और दूसरे में जिस चीज़ से संबंधित है वो यज्ञ, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इंडिविजुअल में भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है और इस तरह से लिस्ट वाइज भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो basically four in one question है, ठीक है। तो जो राजसूय यज्ञ है आपका, ठीक है, राजा के सिंहासनारोहण से संबंधित यज्ञ है, ठीक है। जब भी किसी राजा को सिंहासन मिलना होता था तो उससे संबंधित राजसूय। अश्वमेघ यज्ञ है अपनी राजनीतिक पॉलिटिकल पावर को बढ़ाने के लिए। वाजपेय में यज्ञ है शौर्य प्रदर्शन करने के लिए और जो प्रजा का जो मनोरंजन है, ठीक में, उसके लिए। और लास्ट है आपका अग्निष्टोम यज्ञ। तो जो अग्निष्टोम यज्ञ है आपका बेसिकली वो देवताओं को प्रसन्न करने के लिए है और इसी यज्ञ में आपकी पशु बलि दी जाती थी और सोमरस का पान किया जाता था। ओके, तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे मूव करते हैं, फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिस्ट वाइज क्वेश्चन और फोर इन वन क्वेश्चन है। चार क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन में तैयार हो जाएंगे, ठीक है। इंडिविजुअल भी पूछा जा सकता है और इस तरह से भी आ सकता है, ठीक है। तो ऋग्वेद में जो नाम है और जो आधुनिक नाम है, ठीक है, उसके साथ इसका कंपैरिजन करना है। ओके, तो फ्रेंड्स <clears throat> जो पुरुषणी है वो आज की रावी नदी है। ओके, जो शतुद्री है वो आज की सतलुज नदी है। ओके, जो अश्कनी है वो आज की चिनाब है और जो विपाशा है वो आज की ब्यास है। ओके, तो ऑप्शन फर्स्ट आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे मूव करते हैं हम नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है फ्रेंड से, ठीक है। इस क्वेश्चन को विशेष तौर पर याद आप कर लीजिएगा, फिगर से रिलेटेड है। संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स सोलह संस्कार हैं, है ना, तो इसको याद रखिएगा। ओके, आगे मूव करते हैं हम टेंथ क्वेश्चन, अगेन सूची वाइज क्वेश्चन है। सूची वन में आपको विवाहों से रिलेटेड है और सूची टू में आपको सामान्य जातियों या जो कर्मकांड थे उससे रिलेटेड है। तो स्टार्ट करते हैं। जो आपका ब्रह्म विवाह है वो रिलेटेड है समान वर्ण या जाति का विवाह। जो दैव विवाह है वो है आपका पुरोहित का पारिश्रमिक मिले कन्या के साथ विवाह। आर्ष विवाह है कन्या मूल्य के रूप में एक जोड़ी में गाय व बैल चुकाकर किया गया विवाह। अंतिम आपका प्रजापत्य विवाह, तो ये आपका बिना दहेज का विवाह। इस चीज़ को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिविजुअल में भी पूछा जा सकता है। तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, आगे मूव करते हैं। अगेन अपनी सूचियाँ हैं यहाँ पर, ठीक है। सूची वन में फिर विवाह हैं और सूची टू में उससे रिलेटेड एक्सप्लेनेशंस हैं। तो फ्रेंड्स जो गंधर्व विवाह है आपका फर्स्ट, ठीक है, ये रिलेटेड आपका प्रेम विवाह से, ठीक है, लव मैरिज। ओके, आसुर विवाह, ये कन्या को खरीद कर किया गया विवाह। राक्षस विवाह, ये पराजित राजा की कन्या या अपहरण की गई कन्या के साथ विवाह। और अंतिम आपका पैशाच विवाह, ये बेसिकली आपका सोई हुई अवस्था में कन्या को गुमराह कर या मानसिक रूप से अस्वस्थ कन्या को गुमराह कर उसके साथ में किया गया विवाह, ठीक है। तो ये फोर टाइप्स के आपके विवाह हैं, इंपॉर्टेंट है, इंडिविजुअल में भी आपसे पूछा जा सकता है। ओके, आगे मूव करते हैं हम ट्वेल्थ क्वेश्चन की तरफ। तीन ऋण में शामिल नहीं है, देव ऋण भी है आपका, पितृ ऋण भी है, ऋषि ऋण भी है, बट मातृ ऋण नहीं है, है ना। तो मातृ ऋण यहाँ पर सबसे एग्जैक्ट आंसर रहेगा। ओके, आगे मूव करते हैं हम अपने थर्टीन क्वेश्चन की तरफ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। जो ऋग्वैदिक काल से संबंधित जो मृदभांड संस्कृति है वो है आपकी गैरवर्णी मृदभांड, ठीक है, ओसीपी संस्कृति। इसको विशेष करके याद में रख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके। आगे मूव करते हैं हम फोर्टीन क्वेश्चन की तरफ। उत्तर वैदिक काल से संबंधित मृदभांड संस्कृति है। बेसिकली जो उत्तर वैदिक काल से संबंधित आपकी मृदभांड संस्कृति है वो है आपकी चित्रित धूसर मृदभांड पीजीडब्ल्यू संस्कृति, ओके। थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चन है, बट आज जो भी कंपटीशन है वो सब हाई ही है, ठीक है। तो आपकी approach should be high, high approach होनी चाहिए, तभी आप हर एग्जाम को क्रैक अप कर सकते हो, ओके। आगे मूव करते हैं, हरियाणा प्रांत में चित्रित धूसर मृदांड पीजीडब्ल्यू स्थल किस स्थान पर हाल ही में किए गए उत्खननों से प्रकाश में आया है? तो फ्रेंड्स हरियाणा प्रांत में चित्रित जो आपके धूसर मृदभांड स्थल है वो आपके भगवानपुर में है, okay. Option B is the right answer. आगे मूव करते हैं हम सिक्सटीन क्वेश्चन की तरफ। जो प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त है वो किस में पाया जाता है? तो आपने मैं देखा होना जो संस्कार हैं आपके विवाह के वो सारे में ऋग्वेद से लिए गए हैं, ओके, ऑप्शन ए। आगे मूव करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऋग्वेद में अघन्य यानी बध योग्य नहीं शब्द का प्रयोग किसके लिए यूज किया गया? तो गाय के लिए। गाय को मारना अघन्य अपराध था, ओके। आगे मूव करते हैं हम अपने अठारहवें क्वेश्चन की तरफ। अगेन आपको दो लिस्टें मिलेंगी, सूची वन में और सूची टू में, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं हम पहले हम संग्रहित्र, संग्रहित्र, तो संग्रहित्र जो है वो कोषाध्यक्ष के लिए यूज़ की गई टर्म है, ठीक है। आगे हम मूव करते हैं भाग दूध। तो फ्रेंड्स जो भाग दूध है वो कर संग्रह करता है, यानी टैक्स कलेक्टर। फिर कशता या छतरी, ये आपके पांसे के खेल में राजा का सहायक, ठीक है। और अक्षबाप, ये था आपका प्रतिहारी या महाराज प्रसाद का रक्षक, रक्षक, ओके। तो option one is the right answer. आगे मूव करते हैं रित यानी प्राकृतिक संतुलन स्थापित करने के कारण किस वैदिक देवता को ऋतस्य गोप कहा गया है? फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है, ऋतस्य गोप किस देवता के लिए यूज वर्ड है? तो वरुण के लिए, okay. Last question, important question, निम्नलिखित में से कौन मूलतः जल या समुद्र का देवता था? तो फ्रेंड्स जो वरुण देवता थे वो मूलतः जल या समुद्र के देवता थे, ओके। और ऋतु परिवर्तन के लिए भी जो देवता हैं आपके, ठीक है, वो आपके वरुण ही हैं, ओके। तो फ्रेंड्स ये थे आपके मैं टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस। होपफुली में सभी क्वेश्चन आपको एक वेटेज वाले में लगे होंगे। अगर कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप कमेंट आप कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स को बताइए और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइब कीजिए। सारा बेसिक यहाँ पर हम पूरा कवर करवाएंगे। हंड्रेड सब्सक्राइबर होते ही हम आपके लिए एडवांस और बेसिक मैथमेटिक्स की क्लासेस भी स्टार्ट कर देंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और जय हिमाचल प्रदेश।